एक दिन गौतम बुद्ध अपने शिष्यों के साथ एकदम शांत बैठे हुए थे। उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देख शिष्य चिंतित हुए कि कहीं वह अस्वस्थ तो नहीं है। एक शिष्य ने उनसे पूछा कि आज वह मौन क्यों बैठे हैं, क्या शिष्यों से कोई गलती हो गई है? इसी बीच एक अन्य शिष्य ने पूछा कि क्या वह अस्वस्थ है, पर बुद्ध मौन रहे। तभी कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जोर से चिल्लाया, आज मुझे सभा में बैठने की अनुमति क्यों नहीं दी गई है? बुद्ध आंखें बंद करके ध्यान मग्न हो गए। वह व्यक्ति फिर से चिल्लाया, मुझे प्रवेश की अनुमति क्यों नहीं मिली? इसी बीच एक उदार शिष्य ने उसका पक्ष लेते हुए कहा कि उसे सभा में आने की अनुमति प्रदान की जाए। बुद्ध ने आंखें खोली और बोले, नहीं, वह अछूत है, उसे आज्ञा नहीं दी जा सकती। यह सुनकर शिष्यों को बड़ा आश्चर्य हुआ। बुद्ध उनके मन का भाव समझ गए और बोले, हाँ, वह अछूत है। इस पर कई शिष्य बोले, हमारे आश्रम में जात पात का कोई भेद ही नहीं, फिर वह अछूत कैसे हो गया? तब बुद्ध ने समझाया, आज वह क्रोधित होकर आया है। क्रोध से जीवन की एकाग्रता भंग होती है। क्रोधी व्यक्ति प्राय मानसिक हिंसा कर बैठता है, इसलिए जब तक वह क्रोध में रहता है तब तक अछूत होता है। इसलिए उसे कुछ समय एकांत में खड़े रहना चाहिए। क्रोधित शिष्य भी बुद्ध की बातें सुन रहा था। पश्चाताप की अग्नि में तपकर वह समझ चुका था कि अहिंसा ही मनुष्य का महान कर्तव्य व परम धर्म है। वह बुद्ध के चरणों में गिर पड़ा और कभी क्रोध न करने का प्रण लिया। शिक्षा आशय यह है कि क्रोध के कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैठता है और पश्चाताप उसे बाद में होता है, जिसका कोई लाभ नहीं मिलता, इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। असल मायने में क्रोधित व्यक्ति अछूत हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए। क्रोध करने से तन, मन और धन तीनों की हानि होती है। क्रोध से ज्यादा हानिकारक कोई और वस्तु नहीं है। गौतम बुद्ध को सिद्धार्थ नाम से भी जाना जाता है। उनके अवतार का कथा बहुत प्राचीन है और यह है। एक समय की बात है, गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। उनके पिता का नाम शुद्धोधन था और माता का नाम माया था। वे क्षत्रिय राजपुत्र थे। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ एक पूर्णिमा रात्रि को। उनके जन्म के समय एक ब्राह्मण आए और उन्होंने पूर्वानुमान किया कि वे महापुरुष बनेंगे। उनके जन्म के बाद उनकी माता माया उनकी मृत्यु हो गई, लेकिन उनके पिता ने उन्हें पाला पोसा और उनका उच्च शिक्षा दिया।
गौतम बुद्ध को जवानी में सभी सुख संपत्ति मिली, लेकिन उन्हें अंतिम सत्य को ढूंढने का अभिलाषा था। उन्होंने अपने पारिवारिक जीवन को छोड़कर तपस्या में जाने का निर्णय किया। वे बहुत सारे गुरुओं के पास गए और ध्यान में रहे, लेकिन उन्हें संतोष नहीं मिला। एक दिन वे बोधगया के वृक्ष के नीचे बैठे और वहां उन्हें बोधि का प्राप्ति हुई। उस घटना के बाद से उन्हें बुद्ध कहा जाने लगा। गौतम बुद्ध ने अपने जीवन में बहुत समय ध्यान, धर्म और लोगों के दुख को दूर करने के लिए समर्पित किया। उन्होंने अनेक उपदेश दिए और बौद्ध धर्म की स्थापना की। उनका उद्देश्य था मानवता के लिए शांति, सुख और मुक्ति का मार्ग प्रशस्त करना।